Welcome to my video. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह अपने लोकल नेटवर्क के ऊपर आईपीएस को नेम असाइन कर सकते हैं। ये आपके सिस्टम के ऊपर वर्क करेगा और टेस्टिंग के लिए आपको आसानी रहेगी। तो उसके लिए कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। आप सबसे पहले जाएंगे दिस पीसी पे, सी ड्राइव में जाएंगे, उसके बाद आप जाएंगे विंडोज़ के फोल्डर में, नेक्स्ट जाएंगे सिस्टम 32, यहाँ पर एक फोल्डर होगा ड्राइवर्स का, ये ड्राइवर्स के अंदर जाएंगे। ये नेक्स्ट फोल्डर है ईटीसी का। तो यहाँ पर जाने के बाद आपने होस्ट फाइल जो है उसके अंदर एडिट करना है। आप डायरेक्टली इसको एडिट नहीं कर सकते, वो सेव नहीं होगी। आपको ये काम करना है कि या तो आप इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लें, अगर आप वो भी आप करना नहीं चाहते आप इसको इस फोल्डर से कॉपी करके किसी दूसरी ड्राइव में पेस्ट कर लें और कंटिन्यू कर लें। नेक्स्ट जब आप इसको ओपन करेंगे तो ये file as an administrator open होगी। तो आप इसको नोटपैड के थ्रू ओपन कर लें। यहाँ पर आपने जाके क्या करना है, एंट्रीज करनी है। एंट्रीज करने के लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि आप जिस सिस्टम को एक्सेस करना चाह रहे हैं या जिस एक्सेस नहीं नाम देना चाह रहे हैं जिस आईपी को, वो आपको पता हो कि उसका नाम क्या है। जैसे कि <clears throat> मेरा जो मेरे पास घर में एक डीवीआर इंस्टॉल है, उसका नाम जो मुझे आईपी पता है तो उसको मैंने असाइन कर दिया नाम डीवीआर। नेक्स्ट जो है मुझे मेरे मोबाइल की आईपी भी पता है, उसको मैं असाइन कर दूंगा नाम मोबाइल। नेक्स्ट मुझे इंटरनेट को चेक करने के लिए कि मेरे सिस्टम के ऊपर इंटरनेट आ रहा है, तो उसके लिए मोस्टली जो लोग करते हैं वो इस आईपी को या गूगल को पिंग करते हैं, तो वो भी मुझे पता आईपी, तो वो मैं तीन आईपीस यहाँ पर लिख रहा हूँ और इनको हम टेस्ट करेंगे। इसके बाद आप फाइल को सेव कर दें। सेव करने के बाद आपने ये फाइल दोबारा उसी फोल्डर में पेस्ट कर देनी है और इसको एज ए कंटिन्यू पेस्ट करेंगे तो ये रन एज एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर पेस्ट हो गई है। इसके ऊपर लास्ट मॉडिफाइड डेट भी आ रही है, तो ये एक्टिव हो चुकी है फाइल। अब आप क्या करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट में जाएंगे। अब हम टेस्ट करते हैं कि वाकई ये जो हमने आईपीएस को नाम दिया ये वर्क करता है या नहीं। तो उसके लिए मैं लिखूँगा पिंग, यहाँ पे मैं लिख दूंगा डीवीआर। तो ये देखिए इसको पिंग करना शुरू हो गया, यानी हमने जो नाम देना था अपने आईपी को वो सक्सेसफुली रन कर रहा है। अब मैं पिंग करके देखता हूँ अपने मोबाइल को, तो ये देखें मोबाइल भी रन कर रहा है, मोबाइल भी मेरा पिंग हो रहा है। नेक्स्ट अगर मैं देखना चाहूँ कि मेरे पास इंटरनेट चल रहा है कि नहीं चल रहा, तो वो देखना चाहूँ तो ये भी पिंग कर रहा है। तो इसका मतलब है हमने सक्सेसफुली आईपीज़ को नाम दे दिया है। इसी तरह अगर आपका कोई रिमोट के ऊपर सर्वर है या कोई क्लाउड के ऊपर सर्वर है तो उनकी आईपीज़ आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली एक फ़ाइल बनाएं, उसमें आईपीज़ के नाम असाइन कर दें, क्योंकि नाम याद रखना थोड़ा आसान है आईपी की निस्बत। तो आप इस तरह टेस्ट कर सकते हैं कि कोई चीज़ अभी नेटवर्क पे मौजूद है या नहीं है, चाहे वो लोकल नेटवर्क हो या फिर ग्लोबल नेटवर्क के ऊपर हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मेरी इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको।